नमस्कार दोस्तों, इनकी एज 37 एर्स है, यानि 37 के आसपास होंगे ये, इनके थोड़े सवाल है, बैंक्वेट हॉल या होटल उपन करने की इनकी इच्छा है, जीवन भर की कमाई लगेगी इस प्रोजेक्ट में, मैं सला नहीं दूंगा कि आप इस तरह का कोई जीवन भर की कमाई लगा कर किसी प्रोजेक्ट में आप काम करो, ठीक है, आपने 36 तक जिस तरह की धन रेखा थी, उतनी मजबुत धन रेखा आपको आगे नहीं है, और बीच बीच में आपको भहुत सारी राहू रेखाए भी है, मैं डराना नहीं चाहता, पर भहुत सारी फिस्टाहिने पैसा जीवन में आता रहेगा, पर आपको बीच बीच में रुकाउटे भी आएगी, तो मैं नहीं चाहता कि आप अपना जीवन भर की जो कमाई है, या जो आपके बाद धन है, वो सारा इसमें लगा दो, ऐसे कोई प्रोजेक्ट में, मैं सला नहीं दूँगा, और वीडिय बिल्डिंग बनाने की, यानि बिल्डर बनने की इनकी इच्छा है, ऐसा इन्होंने लिखा है, पर अपर्चनिटी नहीं मिल रही है, 36 तक आपकी तो भी धन रेखा एक व्यवस्तित थी, उसके बाद आपके जिवन में इतनी दमदार धन रेखा नहीं है, और आपको रहू रेखाय भी बीच-बीच में काट रही है, मैं आपको सारी वस्तुए समझाऊंगा, आपको सारी चीज़े समझ में आ जाएगी, रास अवल स्लिप डिस्क का, तो एक्छिल में ऐसी कोई मेजर प्रॉबलम आपके हाथ में है, स्लिप डिस्क से रिलेटेड क्योंकि माइन लाइन हमारी स्पाइनल कोड को इंडिकेट करती है, अभी आप 34 के आसपास हो, जैसे अभी ये दो रेखाय यहां पर दिख रहे हैं, मैं कलर फोटो में दिखाऊंगा, ये जो इस कंडिशन 32 के आसपास या 33 के आसपास ऐसे दो रेखाय काट लेती है, तो उस समय हमें कोई न कोई कमर से दिलेटेड इशू आते हैं, पर ऐसा मेजर इशू आपके हाथ में शो नहीं हो रहा है, मेरे ग्यान के अनुसार मुझे नहीं लगता आपको कोई स्लिप डिस्क लॉंग टर्म रहने वाला है, आपके हाथों से ऐसा महसुस नहीं हो रहा है, मेरे ग्यान के अनुसार, ताब उसमें चिंता मुक्त हो जाईए, कोई भी काम निरंतर नहीं चलता, टांस्पोर्ट का काम दो साल में कुछ कारणवास बंद करना पड़ा, प्रोफिट अच्छा था, पर लेकिन फिर भी बंद करना पड़ा, कोई र इजनसी हो, तो इजनसी अब निकल जाती हात में से, इस तरह के काम होते हैं जीवन में, तो आपको भरपूर रहू रेखा है, तो इस तरह के काम आपको बिच-बिच में हडल्स आती ही रहेगी जीवन में, आप एकसेप्ट करके चलो आप, ठीक है, आपने बच्पन की इस से जिया क्या है, पर आने वाला समय आपका रहू रेखाओ वाला है, तो आपको बिच-बिच में इस तरह की तकलिपे आएगी, दोजार सत्रा में इन्वेस्मेंट किया था, अभी वेलेशन तीन करोड की है, बिल्डर रुक-रुक कर काम कर रहा है, कब तक खुलेगा इन्व इन्वेस्मेंट किया है, अगर राहू रेखा है, तीन करोड का नुकसान नहीं देती, इस तरह की राहू रेखा है, तीन करोड का नुकसान नहीं देती, हाँ, आपकी धन रेखा पर एक सुम्पोन कठ था, अगर इस पिरियड में मैं आपको जब धन रेखा पर आऊंगा, इंडिकेट करूँगा इस लाइन इस पिरियड में आपने अगर इन्वेस्मेंट किया होगा तो आपको अच्छा खासा आप आर्थिक नुक्सान समझ कर चलिए तो फिर आप आशाय कम कर दीजिए आपको भरीन आर्थिक नुक्सान का उदर था चांस यानि गया होगा तो यह मैं आपको वीडियो में बता दूँगा आप वो ही सबसे अपना थिंकिंग कीजिए कि इस पिरियड में क्योंकि 2017 और आज है 2018 और 2019 दो साल पहले और अभी आप साड़े 37 के हो और साड़े 35 के आसपास ही धन्रेखा पर कट था तो उस पिरियड में किया होगा तो यह आपका नुक्सान समझ कर आप एकसेप कर लीजिए और कोई भी कट जब लगता है चाहे वो राउरेखा का हो चाहे धन्रेखा पर कट हो हमें अगर पैसे आते भी है तो मेरा जो आकलन है जो एकस्पिरेंस है वो 30% आते इससे ज़्यादा नहीं आते तबियत भी स्लिप्डिस की वज़ा से नरम गरम रहती आरुवेदिक उप्चार की से रहत है पर लेकिन डर बना रहता है फिर से तबियत खराब नहीं हो इसका मैं जवाब दे चुका हूँ आपको मुझे नहीं लगता आपके जीवन में स्लिप्डिस का लॉंग टर्म का प्रॉब्लम रहेगा मैं अब भी आपको क्लियर कर देता हूँ इस सब्जेक में क्योंकि कोई व्यक्ति लॉंग टर्म अगर बिमार रहता है तो वो डरता है जैसे यहां पर और कोई फोटोग्राफ देखता हूँ मैं जिसके अंदर मैं आपको समझा पाऊं यह ऐसे जब रेखाया आती है माइन लाइन पर कट करती है उस समय हमें कोई न कोई पेन आता है और यह पिरियड जो आप मेंशन कर रहे हूँ इसी पिरियड के आसपास आपको यह तीन रेखायों ने माइन लाइन पर कट किया था और इसी वज़े से आपको जीवन में रुकावट स्लिप डिस का प्रॉब्लम हुआ होगा मैं कई वीडियो में कहता हूँ कमर रह जाना या इस तरह का प्रॉब्लम आता है अब यह आपको continue तीन रेखायों ने काटा तो आपके लिए हैवी हो चुका वो चीज अगर एक रेखा काटती है तो 10-15 दिन का पेन आता है कमर का और वो जैसे ही पेन निकलता है उसके बाद धीरे धीरे स्मूथ हो जाती है लाइफ पर आपको continue दो साल के अंदर तीन रेखायों ने काटा था तो हो सकता है उसका असर ज़्यादा रहा हो आप पर पर मुझे आगे ऐसा कोई major problem आपके mind line पर शो नहीं हो रहा है तो आप मेरे ग्यान के अनुसार यह temporary problem था आगे दिखने ही रहा है मुझे अब आपके वापस overall pump analysis करता है आपको सारी चीजे समझ में आ जाएगी जब किसी व्यक्ति के हाथ में ऐसी दो उंगलिया थोड़ी सी भी उपर हो तो ऐसे लोगों में थोड़ा सा अंतर रहता है समझ सकती में जो समय पर समझ में आना चीए वो नहीं यह लोग समझ पाते और समय निकलने के बाद अफसोस होता है मैंने यह काम किया होता तो अच्छा होता था और यह जीवन भर का problem रहता है हाथ गुलाबी है यह प्लस पॉइंट है इस तरह के गुलाबी हाथ वाला व्यक्ति पैसा अच्छा आता है जीवन में और इनको ऐसी कोई financial ट्रबल नहीं है क्योंकि बहुत सारी फिशाईन है तो पैसा तो जीवन में बरसेगा पर इनकी धन रेखा इतनी सुन्दर भी नही कर लें और फिर ग्रोध कम मिलें और हमेसा अपसोस करते रहे तो मैं नहीं चाहता कि इस तरह का काम यह करें यह पॉरा स्क्वेरिस भी रहा और रेक्टेंगल भी है जब रेक्टेंगल होता है तो व्यक्ति कहीं न कहीं ज Wanna पर बैटे बैटे बोलकर कारे करनी की इच्छा श सी जीदोगी सेकल फैलेंच काफी बड़ा है तो लॉजिक के साथ कर्थो के साथ अपनी बात रख पाते होंगे थोड़ा सा अंगुठा मूर भी रहा है तो थोड़ी सी मित्ता पुर्ण वैवार वाली स्थिती भी रहेगी मित्रों में भी समय जाता होगा और यह जब अंगु हाथ के नीचे काम करने वालों की संख्या जादा रहती है और जुपिटर की उंगली कहीं न कहीं इस फोटोग्राफ में मुझे थोड़ी सी बड़ी लगती है तो इगो प्रॉबलम भी रह सकता है इनको छोटी छोटी बातों में बहुत बड़ी उंगली तो नहीं है पर फि इसको निगलेक करनी के आपको आदट डालनी पड़ेगी तो यह आपको ही अंदर से कोर कर खाएगा यह उंगली फिर्स फैलें तक पहुच रही है तो व्यक्ति डॉकुमेंटेशन फाइलिंग चीजों को संबाल कर रखना याजशक्ति मनी मेनेजमेंट और अकाउंट यह स कि हर आदमी एक्टिव पॉलिटिक्स में पार्ट लेता है पर बाते करना अच्छा लगता है प्लस बच्पन से कोई एक पार्टी के फॉलोवर होते ही यह लोग और उनके अच्छे खासे जब इलेक्शन के समय उनका अच्छा सुनना उनके जो चीजे होती है वो अच्छी इनको यही मानसिकता इनकी होती है अब इनके खुलोज अप कई और इनके बहुत सारे फोटोग्राफ मुझे लेने पड़े है यानि एक फोटोग्राफ से सारी वस्तु ए इनकी शो नहीं हो रही थी तो तो मैंने तुक्डों तुक्डों मैं इनकी मैं एनालिसिस करूँगा पर कहीं न कहीं मैं रीचिंग पॉइंट पे पहुचाओं इसकी मुझे खुशी है बुद्परवत पर खड़ी लाइन है ये बहुत बड़ा प्लस पॉइंट है गुड़ा पे मैं भी अच्छी की इंकम आती रहेगी और ये पार्ट यहां से उभार है और ये पार्ट दबा होता है ये पार्ट दबा होता है तो व्यक्ति अपने मन की बात नहीं कर पाता मित्रों में या बिजनेस मिटिंग में भी बैठा हो वहां से निकलने के बाद या आता आता है कि ये बात बुलनी थी और ये पाट उभार होता है तो छोटा भी काम करता है तो उसे लगता है कि मेरा नाम होना चीए इनको नाम की अभिलाशा ज़्यादा रहती है अब यहाँ पर मुझे लगता है एक यस्ट साइन भी होनी चीए ऐसे लोगों को यस्ट भी प्राप्त होता है पर इतनी खुल कर नहीं समझ में आ रही है किवले एक लाइन दिख रही है और सेकेंड लाइन इतनी साफ नहीं दिख रही है पर आभास हो रहा है अब इनके भूत सारी फिश साइन है कोई हिसाइन आपको दिखेगी, कोई नहीं भी दिखेगी आपको, इस तरह की भी इस्तिती होगी, पर बहुत सारी हिसाइने आपको शो हो जाएगी एक छोट इसी यहाँ पर शो हो रही है, इस जगह पर, यह इस जगह पर एक, एक यहाँ पर है, दो, इस फोटोग्राफ में काफ़ी क्लियर साइन आई है, एक यहाँ पर है, तीन, और इसी फोटोग्राफ में नीचे की तरफ तीन साइन है, एक पहली यह, सेकेंड, यहाँ पर, थर्ड, यह सारी छोटी छोटी है, तीन, यह तीन साइन इसी जगह पर शो हो रही है, इतने सर्कल के अंदर, और एक काथ, काफी बढ़िया साइन है इनके हाथ में, वो भी मैं आप लोगों को दिखाता हूँ, यह यहाँ पर, जब किसी व्यक्ति के हाथ में इतनी सारी हो, तो पैसा तो जीवन में आता है, हाँ, यह कभी भी जीवन भर अपसोस रहेगा, इनके वास जो बुद्धी प्रतिबा होगी, उसका यह पूरा उपयोग नहीं ले पाएंगे, इनको यह चीज का अपसोस जीवन भर रहेगा, पर पैसा इनके जीवन में आएगा, कम या ज़्यादा पर आता रहेगा, यह सबसे बड़ा एडवांटेज, यह ले कर आए, अब वापस उस इंक लगे हुए पाम पर चलना पड़ेगा, इनके, यह जब लाइन होती है, तो कहीं न कहीं ऐसे लोगों को बड़े-बड़े लोग संपर्क में आते हैं, अपनी केपेसिटी से ज़ादा बड़े लोग इनके संपर्क में आते हैं, इसका यह फाइदा होता है, राधनेतिक फाइदा भी मिलता है, पॉलिटिकल फाइदा भी मिलता है इस लाइन से, यह भी देखा गया है, और ऐसे लोग सफलता भी पाते हैं, और श्रनी परवत अगर यहां से थोड़ा सा भी दबा होगा बीच में से तो ऐसे लोगों को कहीं न कहीं इंट्रेस पे करना ही पड़ता है चाहे कितना भी अमीर आदमी हो अगर ये दबाच छेत्र लग तो रहा है भले कितना भी अमीर हो पर उसे इंट्रेस यानि ब्याज चुकाना ही पड़ता है जीवन बर जुपीटर माउंट यहां से थोड़ा सा डिश्टब है अब ऐसे लोगों को पारिवारिक और सांसारिक समस्या रहती है हाँ सांसारिक समस्या से तभी निपकारा मिलता है जब हमें बच्पन में जोर से एक बार सर पे लगाओ खुन निकलाओ जो आज भी याद रहता हो और थोड़ा थोड़ा सर्द रहता हो तो पती-पत्नी के बीच में मन मुटाओ नहीं रहता पर पारिवारिक समस्या रहती है, रहती है, रहती है इसका यह उपाई भी कर चुके है यहाँ पर एक ट्रैंगल भी है ऐसे लोगों को पॉलिटीकल और सरकारी लाभ भी प्राप्त होता है और यह नर प्राप्त भी हो तो भी ऐसे लोग आम लोगों से ज़्यादा संपन्द होते जिनके यहाँ पर ट्रैंगल होता है एक स्क्वेर साइन भी है ऐसे लोग 32 साल के पहले कोई ने कोई प्रॉपर्टी लेते और 36 साल में अथोरिटी पोजीशन पर पहुशते है प्लस बोलने की कारे में एक्सपर्ट होते है बहुत सारी लाइन है एक दो तीन चार यह लाइन है व्यक्ति को मल्टिपल इंकम देती है पामिस्ट्री एस्ट्रोलोजी इस तरह के मिस्ट्री साइंस में ध्यान जाता है सेवा भावी होते हैं और धार्मिक होते है अंडूनी मंगल काफी अच्छा है तो सारी रिकुर्जा व्यक्ति में अच्छी पाई जाती है और थोड़ा सा भी उभार हो तो व्यक्ति को अपशब्द बोलने की आदत होती है जवानी और टीनेज में अच्छी खासे अपशब्द बोलते है पर जैसे उम्र बढ़ती है कम हो जाता है फिर वापस जब हाथ पेर नहीं चलते उस समय व्यक्ति अपशब्दों का प्रयोग करता है अगर यह उभार होगा तो भारी मंगल अच्छा है जब किसे से मिलेंगे एनरजी के साथ मिलेंगे सामने वाला प्रयोग करेगा और संकट के समय व्यक्ति अपने लेवल पर संकट का सामना करता है इनका चंद्रपरवत अच्छा है और चंद जीवन रेखा से भी एक साखा जा रही है तो ऐसे लोगों को विडेस में घुमने का भी आउसर मिलेगा मिलेगा और मिलेगा सेकेंड पानी अच्छा लगता है दूद से बनी वस्तूर अच्छी लगती है नहीं चीजे करने का शौक होता है जिनका चंद्रपरवत अच्छा होता है प्लस अच्छे परचे सर होती है यह लोग यह सारा एडवांटिज इनको मिलता है और यहां पर अगर यह इस तरह की सिच्वेशन होगी तो ऐसे लोगों को प्रकृती से प्रेम होता है यानि पेडों से प्यार करते हैं निसर के पास रहने की कोशिस करते हैं यह लोगों यह इनकी खासियत होती है और यह अच्छी खासी भूत रेखा भी है और इसके द्वारा बनने वाला अच्छा खासा मनी ट्रेंगल भी है तो सामराज जितो जो भी काम करेंगे बड़े स्तरकाई करेंगे अच्छे खासे लोग इनके पास काम करने वाले भी होंगे और मनी ट्रैंगल भी है जो फिशान वालों को न भी हो तो संपत्ति हमेशा बनी रहेगी ज़्यादा चिंता करने के आवशकता नहीं है शुक्र परवत भी अच्छा है और ये देखिए शुक्र लाइन के अंदर ये जब ये कंडिशन होती है ऐसे लाइन चलनकर ये ऐसे साखाय उपर की तरफ जाती है तो ऐसे लोगों को जीवन काफी लगजरियस होता है काफी लगजरियस और ये जो शुक्र परवत अच्छा हो तो व्यक्ति अच्छे कपड़े पेहनता अच्छी तरह रहता है लग्जरिस लाइफ का शौक होता है और उससे पूरा भी करता है अब इनकी हिर्दे रेखा को देखे हिर्दे रेखा कम्प्लिट गुरू परवत से सुरुवात हो रही है जब ये कंडिशन होती है तो व्यक्ति एक दम भरों से लाइब होता है जवानी में प्यार का प्रदर्शन करना इनको पसंद आता है पर एक देवदूत तरह की परस्नालिटी होती है किसी का बुरा नहीं सबसे अच्छी तरह रहना बहुत अच्छे सभाव की ये लोग होते है हाँ थोड़े भावग जरूर होते है भावनाओं में निने जरूर लेते और ये हिदे रेखा सीज़ दी चलकर आगे बढ़ रही है और यहां पर ये जो लाइन है ये मावाव की सेवा करने वालों के हाथ में होती है हिदे रेखा काफी सुन्दर है कोई प्रॉब्लम नहीं और उसी में से एक साखा इस तरफ जा रही है ये गुस्सा भी दिलाती है पर एक सर्टन एज तक व्यक्ति को गुस्सा रहता है उसके बाद थोड़ कम होते जाता है पर ये गुस्सा तो दिलाती है स्लिप डिस के बारे मैं बैट डिसकस कर चुका हूँ तो अभी इस पर मैं डिसकस नहीं करूँगा क्योंकि यहाँ पर मैंने दिखा दिया है ये इस तरह से रेखा है काट रही थी ये माइन लाइन और एक यहाँ से भी माइन लाइन शुड़ हुई यानि ये डबल माइन लाइन इनकी सुरुआत हुई है एच I think 33 के आसपास से 32-33 के आसपास से ऐसे लोग बहुत शार्प होते है बहुत ज़्यादा शार्प एक साथ चार चार पाच पाच काम कर सकते है आपसे वाटसप पर भी बात कर लेंगे फॉन भी कर लेंगे टिवी भी देख लेंगे किसी ने कुछ पूछा तो जवाब भी देदेंगे इतने शार्प होते है और ये डबल माइन लाइन जब शुरुवात होती है तो भी ये भी सफलता दिलाती है जीवन में पैसे के मामले में तो ये एक एडवांटेज है पर सारी लाइन है छोटी है तो बुद्धी प्रतिभा में कमी नहीं होती पर थोड़ा सा भी दवाव एक्स्ट्रा आया तो गुस्सा आता है अब इनके हाथ में एक बंधन योग भी है ये यहाँ तक इनके जीवन में बंधन योग था यानि एज 30 तक मैंने एक अंदाजा निकाला है एज 30 तक ये बंधन योग था प्लस मैनस वन यर आप पकड़के चलना ये बंधन योग के कारण होता क्या है हम परिवार को छोड़कर कुछ भी इन्वेस्मेंट किया तो हमें पूरा मुलधनी गायब हो जाता है हाँ परिवार को बोलकर कोई भी इन्वेस्मेंट किया कोई प्रॉबलम ने आप पैसा कमाओगे पर परिवार को बोले बीना या परिवार का साथ लिये बीना कुछ भी काम 10 अज़ा रुपे भी आपने कोई इन्वेस्मेंट कर दिये दूप जाएंगे और 10 करोड भी किये तो दूप जाएंगे और इनके साथ लगबग 70 लाख या 90 लाख इन्होंने इन्वेस्मेंट किया था और वो पूरा मुलधनी गायब हो गया तो ये कंडिशन होती है बंदन योग में ये लोग जब बड़े होते हैं तो आसपास के लोगों को पता भी नहीं चलता कि व्यक्ति कब बढ़ा हुआ यानि इतने लोग प्रोफाइल रहते हैं और जैसे ये बंदन योग पूरा होता है तीन साल में तो समाज के लोग और आसपास के पास पड़ोस लोग आशेर चकीद होते कि ये लड़का इतना सिंपल था और इतना कैसे आगे बढ़ चुका आशेर चकीद होते अच्चानक जैसे रफ्तार पकड़ती है जीवन इनका ये बंदन योग जैसे छुटता है और जब तक बंदन योग रहता है वाद तक ये परिवार का बंदन इनको भी पसंद आता है और परिवार के लोगों को भी इन पर बंदन रखना अच्छा लगता है यानि दोनों वाईसे वर्षा साथ में चलता है तो ये तो हो गया इनका 30 साल तक का ये बंदन योग और इसमें इनोंने 70 लाग या 90 लाग कहीं इन्वेस्मेंट किये थे और सारे डूब गए अब मैं एमाउंट भूल गया हूँ इनोंने मुझे बताये भी था 70 लाग का था या 90 का था दो मैंसे कोई एक एक अग्वाउंट इनोंने मुझे डिसकस किया था अब ये तो हो गई यहां तक की स्थिती ये दोनों parallel line चल रही है तो ऐसे लोगों को एक्ष्ट्रा जिम्यदारिया भी उठानी पड़ती है जीवन में ये फ्री नहीं हो पाते कोई न कोई एक्ष्ट्रा जिम्यदारिया किसी न किसी परिवार की एक्ष्ट्रा जिम्यदारी इनके सर पे रहती है ये second minus point अब इसी photograph के अंदर मैंने राव रेखाओ का period निकाला है क्योंकि यहां पर इतनी स्पष्टता से इस photo में राव रेखा आई नहीं थी तो मैंने अपने विवेक से count किया क्योंकि हर जगा एक line दिख रही थी इस तरह से तो मैंने उसको divide करके सामने रखा है और ये period है इनके जीवन का पहली line है 32, second line है 34, third line है 36, 37, 39, 41 और 43 अब ये यहां तक रेखायद दिख रही है उसके बाद इस photograph में ऐसी साफ रूप से रिखायद नहीं नजर आ रहे थी तो मैंने इन्होंने एक और photograph बेजा उसका सहरा लिया अब इस photograph को देखिए मैंने बड़ी line जो थी इसको मैंने माप दंबाना इसको 43 तक मैंने पकड़ा उसके बाद देखिए एक 41 माना इसको और इसको 43 और इसको 45 और 45 में एक आपशुट भी है तो कोई ने कोई अच्छी सफलता भी इनको मिलेगी उसके बाद 45 से लेकर ये continue 14 साल तक इनको छोटी मोटी रेखा है काट रही है जो मैं दूसरे फोटोग्राफ में दिखा रहा हूँ ये देखिए ये continue इस तरह से रेखा है चलेगी हर साल देड़ साल दो साल मैं कोई न कोई रेखा इनको 45 के बाद भी आती रहेगी अप टू 59 तक और उसके बाद भी अगर देखे 59 के बाद भी ये चार साल के बाद यानि 59 और 4 63 और ये तीन साल के बाद 67 तक ये रहू रेखा है इनको continue परेशान करेगी मैं ये इसका उपाय दे चुका हूँ street डॉग को खाना खिलाने का कह चुका हूँ कई लोग हम से कहते हैं कि हमारे घर में दो डॉग है घर के डॉगों से कोई खास फर्क नहीं पड़ता हमें street डॉगों कोई खाना खिलाना होता है तो कहीं न कहीं रहात होती है और कोई भी उपाय से 100% रहात नहीं होती हम इश्वर नहीं है आपको जो लिखा है वो भुगतना है ठीक है थोड़ा सा रिलेक्स आपको हो सकता है इससे ज़्यादा बहुत ज़्यादा आशा है उपायों से रखने की आवश्यक्ता नहीं होती पर वो थोड़ा सा भी जो फायदा वो काफी कुछ बड़ा फायदा लगता हमें क्यूंकि हम जब संकट में होते हैं तो कहीं न कहीं हमें रिलेक्स मैसूस होता है तो ये भी एक एडवांटेज है तो ये सारी स्थिती देखकर अब इनकी धनरेखा पर चलते हैं मैंने इनको बड़ा इन्वेस्मेंट करने के लिए क्यूं ना का ये देखिए एक कट लगा इनको ओम्र लगबग लगा होगा 29 के आसपास एक कट इनको लगा होगा ओम्र 33 या 32 में जो इन्होंने फ्लेट का इन्वेस्मेंट अगर इस पिरियड में किया होगा 35 के आसपास तो ये कट भारी कट था ये 2 से 3 करोडों का नुकसान देने की ताकत रखता है ये करोडों का नुकसान देने की ये वाली जो लाइन है ये ताकत रखता है अगर इस पिरिएड में नुकसान आपने इन्वेस्मेंट किया होगा तो आप उससे 30% तक वसुल कर पाओगे इससे जादा नहीं और ये सारे कट है एक कट यहाँ पर भी है पर इतना बड़ा नहीं है इसमें चिंता करने की ज़रत नहीं ये फोटी के आसपास आपको कट मिलेगा एक सिधा कट है यहाँ पर इसमें भी कोई चिंता करने की ज़रत नहीं ये तो केवल कोई पारिवारिक खर्च दिखाएगा बाकी आगे मेजर कट नहीं आपको पर आपकी जो धन रेखा है वो इतनी भी सुन्दर नहीं है यह देखिए यहां तक तो भी यह धन्रेखा 36 तक भी अच्छी थी 30 से लेकर 35-36 तक यह धन्रेखा अच्छी थी उसके बाद यह धन्रेखा इतनी स्ट्रॉंग नहीं है अप्टू यहां तक ही आप समझ लो इतनी स्ट्रॉंग नहीं है ठीक है बीच बीच में कोई अच्छा समय भी आएगा पर इस पिरियड तक तो 49 तक तो जरा भी अच्छी नहीं है तो मैं नहीं कहूंगा कि आप कोई बहुत बड़ा इन्वेस्मेंट करे और उसके बाद उसका वसुली उस लेवल का नहो जितना आपने पूरा अपना इन्वेस्मेंट डाल दियो जीवन की पूरी कमाई डाल दियो क्योंकि इतनी स्ट्रॉंग धन्द्रे खा नहीं है पर बहुत सारी फिच साहिने है एक्सपेंस लेवल यह हाई आपको बेनेफिट नहीं मिलने वाला और कामों में रुकाउटे भी आपको फिलोगी क्योंकि बहुत सारी रहो रिखाए है आपको तो यह आप एक्सेप्ट करके चलो जीवन संगर स्पून आने वाला है जीवन संगर स्पून रहने वाला है पर पैसा भी आपके पास आता रहेगा कम मात्रम है ज्यादा मात्रम है पैसा आते रहेगा पर यह एक्सेंस लेवल भी हाई रखेगी यह लाइन और दुसरा माइनस पूइंट देखे तो यह बीच बीच में लाइने जो नाड़ी का रेखा है भी काटती है यह भी हमें प्रोग्रेस कम देती है और इसी तरह की धन रेखा यहां से तो थोड़ी तो भी सुदर रही है तो अब तू बाद में एंड तक ही अच्छी है हां बहुत अच्छा प्रोग्रेस आपको यह लाइन दिलाएगी और यह लाइन दिलाएगी यह लाइन चालू हो रहे है फिप्टी सिक्स में और यह लाइन चालू हो रहे है फिप्टी एट के आसपस पर ये बीच वाला पिरियड आपको संगर स्पून ही रहने वाला है तो आप बहुत सेफ चल रहे हैं और बहुत ज्यादा रिस्क लेने की आवशक्ता नहीं है जीवन में तो आशा रखता हूं इनके सभी प्रश्णों के जवाब इनको मिल गए होंगे और आप लोगों का पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद